तो आपके लिए लेकर रहे हैं तो वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो फ्लीज चैनल को सब्सक्काइब कर लें और वेल आइकन को जुरूर प्रेस कर लें ताकि जो भी हम वीडियो डाले उसका आप डेट आप लोगों को लगातार मिलता रह दिन और पंद्रा दिन में बना सकते हैं यदि पूरे मकान का बे अठारा सो रुपए हो तो एको कितने रुपए प्राप्त होंगे तो यहां पर हमसे पूछा गया है कि एको कितने रुपए मजदूरी की रूम में प्राप्त होंगे तो सबसे पहले देखते हैं कि यहां पर एक इतने दिन में कावं कर रहा है जो एक कार कर रहा है वो कर रहा है यहाँ पर बारह दिन में तो हम क्या करेंगे बारह लिखेंगे अब बी को देखते हैं बी कितने दिन में कर रहा है तो बी कर रहा है पंदरा दिन में तो हमने आप पंदरा लिख लिए अब क्या करेंगे इ देखिए 12,65 यह 5 आगया अब यह जो 5 आया है यह आया एक दिन की एक कारचमता आ गई इसी प्रकार से हम 20 की कारचमता निकाल लेंगे अब जब 15 से 60 को डिवाइट करेंगे तो यहां पर कार्चमता निकलाएगी 15,4,60 तो यहां पर जो चार आई वो बी की एक दिन की कार्चमता आई और जो 60 आया है यह है टोटल वर्क अब कुश्चन में क्या का गया है कुश्चन में का गया है कि पूरे मकान का जो बी है वो है 1800 रुपए तो यहां पर देखिए यहां पर दोनों की मिला कर कार्चमता कितनी हो जाएगी तो A plus B की कारचमता हो जाएगी A की कारचमता है 5 plus B की है 4 तो दोनों की मिलाकर एक दिन की कारचमता हो जाएगी 9 अब देखिए यहां पूरे मकान का 2 कितना है? 2 है 18.00 रुपए तो 9 बराबर 18.00 दिया गया है तो 1 बराबर कितना हैगा? जब इसको कट करेंगे तो 1 बराबर आजाएगा 200 अब हमसे किसका पूँचा गया है? तो 1 को कितने रुपए A का पूँचा गया है तो A की यहां पर कारचमता कितनी है? देखिए एक की कारचमता है 5 जब 1 बराबर 200 है तो 5 बराबर कितना हो जाएगा? पांच इंटू 200 तो यहां पर कितना आ जाएगा निकल कर एक हजार रुपए जो हैं वो एको प्राप्त होंगे तो एक हजार रुपए कौन से ओफशन में दिया गया है तो ओफशन नमबर C पर दिया गया ओफशन नमबर C इस करेक्ट हो जाएगा तो देखें C इस करेक्ट हो जाएगा इसको एक बार फिट से समझते हैं इस कुश्चन में क्या किया गया देखिए कुश्चन में का गया था A तथा B किसी मकान को अलग-अलग 12 दिन और 15 दिन में बना सकते हैं यदि पूरे मकान का 28-800 रुपए हो तो A को कितने रुपए प्राप्त होंगे तो सबसे पहले A जो कार कर रहा था वो 12 दिन में कर रहा था B 15 दिन में कर रहा था फिर हमने क्या किया 12 और 15 का LCM लिया तो यहाँ पर LCM जो आया वो 60 आया जो 60 आया यह टोटल वर्क है अब देखते हैं जब 12 से डिवाइड करेंगे 60 को तो कितना आएगा यहाँ पर 5 आएगा जो 5 आया वो A की एक दिन की कार चमता है इसी प्रकार से हमने B की कार चमता निकाली जब 15 से 60 को डिवाइड किया तो यहाँ पर 4 आया जो 4 आया वो B की एक दिन की कार चमता है पर कुश्चन में का गया है पूरे मकान का ब्याइड अठारा सो रुपए था तो देखिए यह दोनों एक दिन में काम कितना कर रहे हैं 5, 9 काम कर रहे हैं और 9 काम के रुपए कितने मिलना है अठारा सो तो 9 बरावर अठारा सो दिया गया है तो एक बरावर कितना आ जाएगा दो सो एक काम से पूचा गया है तो एक ही यहाँ पर कार चमता पांच है जब एक बरावर दो सो है तो पांच बरावर कितना आ जाएगा पांच इन्टू दो सो तो यहाँ पर ये चोटी से छोटी से चोटी संक्या । जो इन दोनों से डिवाइड हुझाई तो इन दोनों से डिवाइट होने वाली संख्या कौन सी है 120 अगर ले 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 तो 20 छक्का 120 और 24 पन से 120 तो जब 20 से डिवाइट करेंगे तो यहाँ पर देखिए राकेश की एक दिन की कारचमता निकलाएगी कि इसी प्रकार जब 24 से डिवाइट करेंगे तो मौहन की एक दिन की कारचमता निकलाएगी । जब 20 से हम 120 को डिवाइट करेंगे तो कितने बार जाएगा 26borश और 26 बार गया जो 6 आया, वो राकेश की एक दिन की कारचमता है आप मोहन की निकाल लेंगे सब्सक्राइब तो इन दोनों की कार चमता जो आई यह वो कितने आई ग्यारा सो तो ग्यारा ग्यारा बराबर कितना दिया गया है अब क्या करेंगे देखिए इसको जब कट करेंगे तो एक बराबर हम निकाल लेंगे एक बराबर कितना आ जाएगा एक बराबर आ जाएगा ग्यारा चका चाह पैसो करेंगे तो यहां पर कितना आ जाएगा तीन हजार जो मोवन को रुपए प्राप्ट होंगे वो कितने होंगे तीन हजार रुपए यह कौन से ऑप्षण में दिया गया तो ऑफशन नमबर सी इच करेक्ट हो जाएगा जोश्तों इस कुश्चन को एक बार फिट से समझत किया तो राकेश की एक दिन की कार्चमता कितनी हो जाएगी तो देखिए राकेश की एक दिन की कार्चमताइगा 5 हो जाएगी और कुश्चन में जो पूरी सड़क का ब्या है वो कितना दिया गया चांचफ सो रुपय दिया गया तो घ्यारा बराबर कियारा बराबर कितना दिया गया एक बराबर निकालना..? जब एक बरावर हमने निकाला तो 600 आ गया, फिर question में पूछा गया है कि मोहन को कितने रुपए प्राफ्थ होंगे, तो मोहन की एक दिन की कारचमता 5 है, तो हमें 5 बरावर निकालना है, जब एक बरावर 600 दिया गया है, तो 5 बरावर कितना दिया गया, पांच इन्टू 600 कर देंगे, तो यहां पर मोहन को जो रुपए प्राफ्थ होंगे, वो कितने होंगे, 3000 रुपए, अगर यहीं पर आप से राकेश के पूछ लिए जाते, तो राकेश की कारचमता कितनी है, देखिए, राकेश की कारचमता 6 है, और एक बराबर हमने निकाला कितना है, 600, तो यहां पर हम 600 से मल्टिप्लाई कर देंगे, जो राकेश को रुपए प्राफ्थ होंगे, वो कितने होंगे, 3600, तो यहां पर राकेश को 3600 प्राफ्थ होंगे, और मोहन को 3000 प्राफ्थ होंगे, दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक से और और कमेंट करना विलकुल न भूले आते हैं अंगले कुश्चन पर जो अंगला कुश्चन है उसको देखते हैं देखें जो अंगला कुश्चन है वो है A, B, C किसी काम को करमसा 20 दिन 25 दिन तथा 30 दिन में कर सकते हैं कर सकते हैं तीनों ने मिलकर पूरा काम किया और 74 रुपए मजदूरी के रूप में प्राप्ट किये तो C को मजदूरी के रूप में कितने रुपए प्राप्ट होंगे तो C का हमसे मजदूरी पूछा गया है तो इस question को solve करने के लिए हमें क्या करना होगा देखिए जो A कार कर रहा है वो कितने दिन में कर रहा है A कार कर रहा है यहाँ पर 20 दिन में हमने 20 लिख लिए फिर B कार कितने दिन में कर रहा है B कार कर रहा है यहां पर पच्छिस दिन में लिख लिया Ahum J double C करेंगा वह कितने दिन में कर रहा है वो कर रहा है तुमने क्या करना है देखिए इन तीनों का LCM लेने है LCM वह संख्या होती है जो बीस से लिज़ाएं तो देखिए बीस और पच्शिस तिस से कटने वाली संख्या वह कौम सी है तो वह संख्या है 300 जो की 20 से भी कटेगी और 25 से भी कटेगी और 300 भी कटेगी तो अगर 20 से 300 को डिवाइट करेंगे तो कितना आ जाएगा बीस میں 30 सो में 20 का भाग देंगे तो यहाँपर 25 बाइगा अब यह जो पन्दरा आई आया है ये एकी एक दिन की कारचमता इसी प्रकार से हम B की कारचमता निकाल लेंगे जब 25 से 300 को को डिवैट करेंखें तब कितने बाइबाद जाएगा इन तीनों की एक दिन की कार्चमता कितनी है तो देखिए ए प्लस बी प्लस सी तो एक की कार्चमता कितनी है पंदरह है हमने पंदरह लिख लिए प्लस बी की कार्चमता कितनी है बारह हमने बारह लिख लिए अब सी की कार्चमता कितनी है प्लस दस तो हमने दस लिख लिए 37 بराबर जो है वो 64-षब तर्व रुपjer दिये गए तो हमें एक बराबर निकालना है तो 37 डूना कितना होता है 24 तो एक बराबर कितना आ गया एक बराबर आ गया दो सो और हमसे क्योच्यन में पूंचा किया गया है तो सी को मजदुरी के रूप में कितने रुपए प्राप्त होंगे तो देखिए यहां पर C की जो कारशमता है वो कितनी है C की कारशमता यहां पर है 10 तो हमें 10 बराबर निकालना है जब 1 बराबर 200 आया है तो 10 बराबर कितना प्राप्त होंगे तो 2000 रुपए और यह तो दोस्तों यह 2000 रुपए कौन से ओसन में दिये घैंगा ओसन नमबर सी इस करेक्ट हो जाएगा तो दोस्तों इस क्या किया एक बार फिर से समझते हैं धेखिए क्यूस्चन में कहा गया था कि जो A है वो कार कर रहा है 20 दिन में, B कार कर रहा है 25 दिन में, C कार कर रहा है 30 दिन में फिर हमने क्या किया इन तीनों का LCM लिया, LCM वो संख्या होती है जो 20 से भी डिवाइड हो जाए 25 से भी डिवाइड हो जाए 30 से भी डिवाइड हो जाए इसी प्रकार से हमने जब B की कारचमता निकाली एक दिन की तो कितनी आ गई जब हमने 22 से 300 को डिवाइट किया तो 12 जो 12 आया ये B की एक दिन की कारचमता है फिर C की निकाली तो 300 को 30 से 300 को डिवाइट किया तो यहाँ पर कितना आ गया 10 आ गया जो कि C की एक दिन की कार्चमता है फिर हमने देखा कि इन दीनों की मिला कर एक दिन की कार्चमता कितनी है तो एक दिन की इन तीनों की मिला कर कार्चमता कितनी है 15, 12, 10 तो एक दिन की कार्चमता जो निकल कर आई वो आई यहाँ पर 37 और 37 बराबर दिया कितना गया था मजदूरी यहाँ पर 74 रुपए प्राफ्ट हो रही थी तो 37 बराबर दिया गया था 34 देखिए 37 का भाग 84 में कितनी बार जाएगा दो बार जाएगा तो एक बराबर कितना निकल कर आ गया एक बराबर निकल कर आ गया दो और question में हमसे पूंचा गया था कि C को मजदूरी के रूप में कितने रुपए प्राप्त होंगे तो यहाँ पर C की जब हमने देखी कार्शमता 10 है तो एक बराबर 200 निकला तो 10 बराबर कितना हो जाएगा 10 इंटू 200 करेंगे तो यहाँ पर 2000 आ जाएगा और यहीं क्या हो जाएगा आंसर तो इसी प्रकार से अंगला question देखते हैं जो अंगला question है उससे पर आते हैं देखें जो अंगला question है वो है राम, सियाम और कमल किसी काम को क्रमसा 18 दिन, 24 दिन तथा 36 दिनों में कर लेते हैं तीनों ने मिलकर पूरा काम किया और 36 सो रुपए पारिश रमिक के रूप में प्राप्त किये सियाम की पारिश रमिक ग्यात कीजिए तो यहाँ पर हमसे किस की पूची गई सियाम की पूची गई तो सबसे पहले देखते हैं जो राम काम कर रहा है वो कितने दिन में कर रहा है राम काम कर रहा है अठारा दिन में हमने अठारा लिख लिए अब देखते हैं सियाम कितने दिन में कर रहा है तो सियाम कर रहा है यहाँ पर 24 दिन में हमने 24 लिख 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 36 अब क्या करेंगे अब लेंगे LCM LCM वो संक्या होती है जो 18 से भी Divide हो जाए 24 से भी Divide हो जाए 36 से भी Divide हो जाए तो यहाँ पर अगर हम 72 LCM ले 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 तो देखिए 18, 4 को बातर 24, 32, 36, दूनी बातर 18 से भी Divide हो रही बातर 24 से भी 36 से भी तो जब 18 से भातर को Divide करेंगे तो कितने भी बातर जाएगा 18, 4 को बातर जो 4 आया यह राम की एक दिन की कार्चमता है इसी प्रकार से हम स्याम की निकाल लेंगे और कमल की भी निकाल लेंगे जब स्याम की कार्चमता निकालेंगे 24 से भातर को Divide करेंगे यहां पर कितने बार जाएगा 24 तिया बात्तर जो तीन आया यह सियाम की एक दिन की कारचमता है अब कमल की निकाल लेंगे जब कमल की निकाल लेंगे 36 सियाम बात्तर को जब डिवाइट करेंगे तो कितने बार जाएगा 36 दून बात्तर यहां पर जो दो आएगा वो कमल की एक दिन की चार है स्याम की एक दिन की कार्चमता तीन है और यहां पर कमल की एक दिन की कार्चमता दो है तो इन तीनों की मिलाकर एक दिन की कार्चमता कितनी आगई चार तीन साथ दो नो तो यहां पर नो बराबर कितना दिया गया है देखिए नो बराबर मजदूरी के रूप मे पारिश्रमिक के रूब में 3600 रुपए प्राफ्ट हो रहा है तो यहां पर 3600 दिया गया है अब देखिए इसको जब कट करेंगे तो कितने बार जाएगा नो चोको 36 तो यहां पर एक बराबर कितना आ गया एक बराबर आ गया 400 पूछा किस का गया इसका पूछा किया पूछा गया है या तो यहां तो यहां पर कितना आ जाएगा चार तिया 1200 जो बारा सो रुपए maior वो सियाम को पारिश्रमिक के रूप में प्राप्ट होंगे तो यही क्या हो जाएगा आं।ब option number B पर दिया गया option number B is correct हो जाएगा तो दोस्तों इस question में हमने क्या किया एक बार फिर अच्छे से समझते हैं देखिए question में कहा गया था कि जो राम काम कर रहा है वो 18 दिन में कर रहा है स्याम कर रहा है 24 दिन में और कमल कर रहा है 36 दिन में 18 से जब बातर को डिवाइट करेंगे तो यहाँ पर राम की जो कारचमता निकल कर रही वो कितनी आई 4 और जब 24 से हमने बातर को डिवाइट किया तो यहाँ पर स्याम की जो कारचमता निकल कर रही वो 3 इसी प्रकार से हमने कमल की कारचमता निकाली जब 36 से बातर को डिवाइ चार है स्याम की एक-दिन की कार्शमता 3 है और कमल की एक-दिन-की कारशमता 2 है तो इन तीनों की मिलाकर एक-दिन-की-कारशमता कितनी है नवर और देखिये क्विश्चनMai जो मजदूरी के रूप में प्राप्त हो रहा है वो कितने और थे characteristics और पर कितना दिया गया मुझा सब्सक्राइब तो एक बराबर निकालआ नौ चयामु का भाग च кажश्कांतिष YUM घाले लेना है तो स्याम एन्तु चारसो कर देंगे, यहाँ पर पारेंचियमन के रूप में प्रापत होंगी आगर यहां पर आप से राम का पूंचि लिया जाता तो राम की कार्श Après को आए और शोना सो अगर बी की पूंचियमन के पूंचिन की तो पाई गई है 1200 अगर कमल की पूंच लिए जाती तो क्या करते कमल की जो कार्ण चमता है वो है दो और तो तो 400 को मल्टिपलाई कर देते तो कमल की कार रुपए आ जाते यहांपर चारदूनी निए तो जो कमल को रुपाय प्राप्स होते वो कितने होते 800, तो दोस्तों यहाँ पर जो हमें सियाम की ग्याद करनी थी, सियाम की पारिश रमिक कितनी है, 1200 रुपाय और यही मारा क्या हो गया, अंसर, तो दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, तो पली चैनल को सबस्क्रा काम को क्रमसा 40 दिन 60 दिन तथा 80 दिन में कर सकते हैं यदि तीनों ने मिलकर काम किया तो उन्हें मजदूरी के रूम में 900 रुपए प्राप्थ हुए तो एवाज C की मजदूरी ज्याद कीजिए तो इस वी करने के लिए क्या कर रहा होगह सबसे पहले देखते हैं कि ए कितने दिन में कार कर रहा है जो आ 240 चोटी से चोटी संख्या LCM ले लें तो देखिए 40 से भी डिवाइड हो रही 60 से भी डिवाइड हो रही 80 से भी डिवाइड हो रही है तो यहाँ पर जब 40 से 240 को डिवाइड करेंगे तो कितने बार जाएगा 24 चुर्ण 24 यहाँ पर 6 बार गया तो जो 6 आया यह A की एक दिन की कार चमता है इसी प्रकार से हम B और C की यहाँ पर कार चमता निकाल लेंगे जब देखी हम 60 से 24 को डिवाइट करेंगे तो यहाँ पर कितने बार जाएगा तो यहाँ पर कितने बार जाएगा 6, 4, 24 यहां पर 4 बार गया जो 4 आया है यह B की एक दिन की कारचमता है अब इसी प्रकार से हम C की निकालेंगे जब तो C की एक दिन की कारचमता कितनी आ जाएगी देखिए C की 80 से हम जब 240 को डिवाइट करें यहां पर 3 आ जाएगा जो C की कारचमता आई वो एक दिन की कितनी आई तीन अब हमें देखना है कि इन तीनों की मिलाकर एक दिन की कारचमता कितनी है तो यहां पर देखिए जो A की कारचमता है वो 6 है प्लस B की कारचमता कितनी है B की यहां कारचमता यहां 4 दी गई है तो 4 है और C की कार्चमता कितनी है C की देखी कार्चमता यहां पर 3 दीगे यह तो प्लस हम 3 कर लेंगे अब देखी इन 3ों की मिलाकर एक दिन की कार्चमता कितनी है तो 6, 4, 10, 3, 13 एक दिन की कार्चमता कितनी है 13 और 13 बराबर हमें मजदूरी के रूप में कितने रुपए प्राफ्ट हो रहा है, 9100 रुपए, तो 13 बराबर 900 रुपए दिये गए हैं, अब हम क्या करेंगे, 13 से 900 रुपए को डिवाइड करेंगे, जब 13 से हम भाग देंगे, तो कितने बार जाएगा, एक बराबर कितने आ जाएगा, 13 सक्ते, एक क्यानवे, यहाँ पर एक बराबर 700 रुपए, अब हमसे पूछा क्या गया है, तो A वास C की मजदूरी ग्याद कीजिए, तो देखिए, सबसे पहले हम A की मजदूरी ग्याद करते हैं, तो यहाँ पर A की मजदूरी कितनी है, A की कार चमता है, एक दिन की कितनी है, 6 है, एक बराबर आया कितना है 700 आया है तो हमें 6 बराबर निकालना है 6 बराबर हम निकाल लेंगे तो 6 बराबर कितना हो जाएगा 6 इंटू 700 कर देंगे तो यहाँ पर एक ही जो है एक ही मजदूरी कितनी आ जाएगी देखिए 6,742 तो एक ही जो मजदूरी है तो C बराबर 3 एक बराबर आया 7 तो 3 इंटू 7 कर देंगे तो कितना आ जाएको जो C को रुपए प्राप्त होंगे वो कितने होंगे 7 या 2100 रुपए प्राप्त होंगे देखिए जो A को रुपए प्राप्त होंगे वो 4200 होंगे और C को रुपए प्राफ्ट होंगे, यहां पर कितने होंगे, 2100 रुपए और कुश्चन में हमसे क्या पूशा गया था, तो A वाज C की मजदूरी ग्याद कीजिए तो C की मजदूरी कितनी आ गई, 2100 हो आ गई, A की मजदूरी यहां पर 4200 हो आ गई अब देखिए, इन दोनों की मिलाकर मजदूरी कितनी हो जाएगी, तो A प्लस C की मजदूरी हो जाएगी, देखिए, A की मजदूरी आई है, यहां पर 4200, तो हमने 4200 लिख लिए, और C की मजदूरी कितनी आई, C की मजदूरी आई है, यहां पर 2100, हमने 2100 लिख लिए, जब इस अप्र पर कहा है अब Μेचा को इस चार रुपएं को और उघ्र जाएगगा तो दोस्तों इस्जाज्चिन को एक बार एक बार अच्छे से समझते हैं उई स्किर्थिसमें इस च्राARD कर üzere й हों चालिस दिन में कर रहा है निए M हम लिया यहां पर चालिस से भी डिवाइड किया तो यहां पर कितने बार गया देखिए चारचंग चौवेश छह बार गया जो च्छै आया वो एक ही एक दिन की कार्चमता आ गया इसी प्रकार हमने बी और सी की कार्चमता निकाली जब की कार्चमता ने काली तो चार आई और सी की कार्चमता तीन आई फिर हम jadi के रूप में 90 रुपए याने की 900 रुपय प्राफ्ट हुए है तो देखि ए भी और host बराबर यहां पर 902 रुपई दिये गए थे 900 रुपई तो एक बराबर हमें निकलना एक बराबर जब 13 से 900 रुपई में भाग देंगे 990 में भाग देंगे कितना आएगा 137 एक नवे तो बराबर 700 आजाएगा question में पूछा गया था A वाब B की मजदूरी ग्याद किजिए तो सबसे पहले हम A की मजदूरी ग्याद करेंगे तो देखिए A की जो कार्चमता है वो A6 तो यहाँ पर A बराबर 6 है और एक बराबर आया कितना है तो 6 से हम 700 को मल्टिप्लाई कर देंगे तो A बराबर कितना आ जाएगा 42 जो A को मजदूरी के रूप में प्राप्त होंगे वो कितने होंगे 42 रुपए अब हमने C का जब देखा तो C की एक दिन की कार्चमता यहाँ पर 3 है और C की एक दिन की कार्चमता जो 3 है और यहाँ पर एक बराबर आया है साथ तो 3 को हम 700 से मल्टिप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर C बराबर कितना आ जाएगा चो C को मजदूरी के रूप में रुपए प्राप्त होंगे वो कितने होंगे वहाँ पर 2100 अब हम दोनों की एक साथ देख लेते हैं तो एक साथ A प्लस C की देखि कि जो भी हम वीडियो डालें उसका अपडेट आप लोगों को लगतार मिलता रहें तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट करना बिलकुल न भूले थैंक्यू धन्वाद